कि नमस्कार सब्सक्राइब करते हैं इस वक्त हम हैं इसे स्कूल में हैपी पैरेंस दे मेरी क्रिस्मस दे एक भबी रूप से कारिकम का अजित किया है तमाम जितने भी स्टेंट से अभिवाबक आये हैं और जब यहां का दिश्ट देखेगा तो काफी मन्रुंजक सा है रंग रंकार के मोड़ी चाबोनी तो हो चाफिर नाटक हो अपनी अपनी कोशल और अपना अनुभाव शेयर कर रहे हैं चलिए हम पूरे कार्टम का दिश अपने अभिवाबकों के संग में आये हैं और मेरी किस्मस यह देश में नहीं बलकि पूरे विश्व में मेरी किस्मस देख धूम होती है हम तमाब चीजों से आपको अभगत करवाते हैं चलिए मेरे साथ बने रहीएगा अभर रुष्व मेरे रहीएग्पर ब Murnau! ये, व्यो दो रहीएगगा क्यों पूर्ण काई बने रहीएगा बने रहीएगा पूर्ण काई यो अव्योyu इट पूर्ण अब इन मुनी यो रही हंगर Pay रहीं कॉर्ण के शेख रहीएगा दो नुको यूदम कर लिए पुद्द गार्फिक लिए को से मैं अभघ तो टेपल पॉप। ले देम लिए जाकंज रिए को से छोट से विर्थ गार्ष पीजिए को सुप आपको लिए इन आपको बेहरे दिए कर दो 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 वोली हो दो खुखो सामझा एिए ऍहुंचे कि अधिक वालियों स्लाव वालियों स्वाइब बने चर्वाहा कि वाइब भकरी चलाना और खेतों में देखना कि कहते बेरख्रियों को कुछ नुकसान तो नहीं हो रही है और चाहिए अच्छे शबूर में होदा फॉप फास्ट वर फॉल रहा है वे अभी थोड़ा देख देखे सबको फील अच्छा हो रहा है से आज हैपी बेरेंट के लिए प्रोग्राम है क्रिस्मस का और पेरेंट्स का तो हम लोग चाहते हैं कि पेरेंट्स आये यहां पर और इंजोई करें अपने बच्चों के टैलेंट्स देखें और साथी साथ क्रिस्मस का भी आनन्द लें बहुत अच्छा लग रहा है सारी पेरेंट्स आये हैं और हमारे प्रोग्राम भी अच्छे हैं काफी इंजोई कर रहा हैं बच्चे भी काफी मेहनत किये हैं और अच्छा परफॉर्म कर रहा हैं बहुत ही अच्छा लग रहा हैं सभी अभी भावक ने यहां कर बच्चों का उ प्रवब शुल पर इन्वीन में और आंगर इन दो फक्राइट बिशान सब वाद हैं इस दियल बाद उयर एब जोग बूट एंगर इन जाम और रिए लूह लिएकन। and this school is not new for me because my children also started their learning from this school and Miss Joseph was very well known to me she was a very strong lady with a vision for education and that is why I remember she used to come from Digha to Patna City to open a school here that was something worth appreciating and that time I think the school was a sapling and now it has turned into a banyan tree giving so many students of Patna City and I wish them all the best thank you